देखो, जिस तरीके से मार्केट गिरती चली जा रही है, गिरती चली जा रही है, तो लोगों के मन में डर है कि क्या bitcoin $5000 तक जा सकता है। और काफ़ी बड़े बड़े नाम ऐसे हैं जो यहाँ पर bitcoin को बोल भी रहे हैं कि $5000 तक bitcoin का प्राइस गिर सकता है अगले साल 2023 तक। वहीं पर अगर गोल्ड की बात वो करते हैं तो गोल्ड को बोलते हैं कि 2250 प्रति औंस डॉलर तक प्राइस जा सकता है 2023 तक। तो यहाँ पर क्या है पूरा मामला, जिस तरीके से बातें बोली जा रही हैं उस पर क्या हो रहा है और मार्केट में क्या चल रहा है, टेक्निकल एनालिसिस क्या बोल रहे हैं, टेक्निकल चार्ट क्या बोल रहा है, यहाँ पर वो समझने की कोशिश करें तो वीडियो को ध्यान से देखना। काफ़ी एक इस अपडेट में आपको देखने के बाद समझ में आएगा कि हाँ, जो चीज़ें होती हैं बोली जाती हैं उस पर उसको और बाकी टेक्निकल एनालिसिस को मिलाकर अगर हम कोई चीज़ को देखते हैं तो हमारे सामने बिल्कुल तस्वीर साफ हो जाती है। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर bitcoin.com के हवाले से एक न्यूज़ निकल कर आ रही है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक जो कि एक बड़ा नाम है, एक बड़ा बैंक है और काफ़ी पुराना बैंक है, यहाँ पर उसकी तरफ से बोला जा रहा है कि bitcoin could fall to 5000 US dollar next year. यहाँ पर नेक्स्ट ईयर यानी 2023 तक bitcoin का प्राइस $5000 तक नीचे आ सकता है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं तो काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो bitcoin को लेकर बुलिश भी हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं वेंचर कैपिटलिस्ट टिम ड्रेपर की, तो इन्होंने यहाँ पर बोला था कि bitcoin का प्राइस मिड 2023 में 2.5 लाख डॉलर हिट कर सकता है। तो यहाँ पर अपनी अपनी सोच है, अपनी अपनी बात कहने का सबको अधिकार है। और यहाँ पर जिस तरीके से ये जो स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की तरफ से जो 5K bitcoin scenario का यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आ रही है, तो यहाँ पर इनका कहना यह है कि इन्होंने जो बोला है बस इतनी सी बात बोली है कि जिस तरीके से यहाँ पर लगातार cryptocurrency में जिस तरीके से क्रैशेज वगैरह देखने को मिल रहे हैं, crypto की जो फर्म्स हैं यहाँ पर लगातार बैंक्रप्सीज फाइल कर रही हैं। लूना की बात कर लीजिए, यहाँ पर FTX exchange की बात कर लीजिए, या और भी लेंडिंग प्लेटफॉर्म थे जैसे सेल्सियस, वॉयजर, इस तरीके के जो प्लेटफॉर्म थे यहाँ पर इन्होंने भी बैंक्रप्सीज फाइल की, जिसकी वजह से यहाँ पर जो इन्वेस्टर थे, cryptocurrency के इन्वेस्टर थे, जो होल्डिंग करते थे cryptocurrency पर अपना पूरा यकीन रखते थे, विश्वास रखते थे, उनका विश्वास यहाँ पर डगमगा रहा है। ठीक है, तो ये एक वजह हो सकती है उनके हिसाब से कि bitcoin नेक्स्ट ईयर $5000 तक गिर सकता है। वहीं पर गोल्ड के प्राइस में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर चार्ट मेरे भाई कुछ और कह रहा है, वहाँ पर वो दिखाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस बहुत स्ट्रांग होते हैं। मार्केट में अगर कुछ होने वाला होता है तो टेक्निकल एनालिसिस, टेक्निकल चार्ट पर वो चीज़ पहले से शो होने लगती है, ये मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ। वहीं पर अगर हम टिम ड्रैपर की बात करेंगे जो वेंचर कैपिटलिस्ट हैं, यहाँ पर उनकी तरफ से एक न्यूज़ निकल कर आई थी नवंबर, यहाँ पर आप देखोगे डेट नवंबर 4, 2022 को, तब इन्होंने बोला था कि ये 2023 मिड तक 2.5 लाख डॉलर तो तक bitcoin का प्राइस जाता देख सकते हैं। तो यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि कुछ लोग यहाँ पर bitcoin को लेकर बुलिश हैं, कुछ लोग यहाँ पर बेयरिश हैं। तो वो मार्केट का एक नियम है, हमेशा से ही ऐसा रहा है। काफ़ी जब स्टॉक मार्केट में आप देखते हो तो कुछ लोग जैसे किसी शेयर का प्राइस को लेकर बुलिश होते हैं, किसी शेयर के प्राइस को लेकर बेयरिश होते हैं काफ़ी लोग। तो होता वही है जो चार्ट्स पर दिखाई पड़ता है।
तो यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि बस हमें अपनी नज़र रखनी होती है, इन सब न्यूज़ेस को भी हमें देखना होता है, लेकिन इस पर यकीन पूरी तरीके से नहीं करना होता। अब यहाँ पर अगर टिम ड्राइपर बोल रहे हैं कि 2.5 लाख डॉलर तक जा सकता है तो ये बात उनकी ठीक हो सकती है, लेकिन चार्ट पर जब वो चीज़ें होंगी तभी ये चीज़ होगी। वहीं पर अगर स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक अगर ये बोल रहा है कि bitcoin का प्राइस नेक्स्ट ईयर तक $5000 तक जा सकता है तो वो चार्ट पर शो करना चाहिए। यहाँ पर नो डाउट BTC का प्राइस या cryptocurrency market अभी बेयरिश कंडीशन में, बेयरिश फेज में मूव करती जा रही है और यहाँ पर $17,000 पर bitcoin अभी ट्रेड कर रहा है, जहाँ पर मुझे लग रहा है कि कुछ शॉर्ट टर्म में 18,000 तक जा सकता है। उसकी अपडेट भी मैं यहाँ पर कर चुका हूँ। अब यहाँ पर एक ज़रूरी बात और करते हैं कि 13 और 14 को हमें याद रखना है, ये डेट्स हैं 13-14 दिसंबर। इससे पहले मैंने आपको एक बार रिमाइंड किया है, अभी फिर मैं वापस रिमाइंड कर रहा हूँ कि 13-14 दिसंबर को होना क्या है। तो बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर 13-14 दिसंबर को होना क्या है। तो 13-14 दिसंबर को यहाँ पर इंटरेस्ट रेट आना है, जो कि FOMC की मीटिंग के बाद यहाँ पर आएगा फेड रिजर्व की तरफ से। इंटरेस्ट रेट आने के बाद उसी वक्त यहाँ पर 13 तारीख को CPI का डेटा भी आना है, यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, यानी कि इन्फ्लेशन नंबर भी US का आना है। तो ये दोनों ही चीज़ें मार्केट को इंपैक्ट करती हैं, तो हमें 13 और 14 दिसंबर को याद रखना है। आज 6 दिसंबर है, यानी कि अभी कुछ दिन बाद ही, 7 या 8 दिन बाद यहाँ पर ये चीज़ें होंगी। मार्केट उस वक्त कैसा रिएक्ट करेगी, काफ़ी लोग यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि इन्फ्लेशन नंबर पहले भी कम आया है। अभी जो पिछला इन्फ्लेशन नंबर यहाँ पर आया था 10 नवंबर 2022 को, तो उसमें 7.71 आया था, जो पिछले इन्फ्लेशन रेट से नंबर से कम था। अभी भी ऐसा उम्मीद की जा रही है कि जो 13 दिसंबर 2022 को CPI का डेटा यानी इन्फ्लेशन नंबर आएगा वो भी कम ही आएगा, लेकिन ये भी हो सकता है कि हम उम्मीद कर रहे हैं कम आएगा लेकिन थोड़ा सा बढ़ कर आ जाए, लेकिन उम्मीद काफ़ी यही है, 90% की उम्मीद है कि इन्फ्लेशन नंबर कम आएगा, मुद्रास्फीति नीचे गिरेगी यानी महंगाई। वहीं पर फेड की तरफ से जो यहाँ पर 13-14 दिसंबर को इंटरेस्ट रेट आना है, उस पर भी उम्मीद की जा रही है कि 50 BPS point तक आ सकता है। 75 BPS point तक अगर आता है तो मार्केट बेयरिश मूव कर सकती है, जो कि पिछली बार भी आया था। अगर 50 BPS आता है तो मार्केट बुलिश मूव ऊपर की साइड कर सकती है। अब यहाँ पर बात आती है, ये चीज़ें तो हमने समझ ली कि यहाँ पर कौन क्या बोल रहा है और यहाँ पर 13-14 दिसंबर को क्या होना है, तो ये सारी चीज़ें हमने समझ ली। अब चलते हैं यहाँ से चार्ट पर और वहाँ पर ये समझने की कोशिश करते हैं कि bitcoin क्या बोल रहा है टेक्निकल चार्ट पर और गोल्ड का चार्ट क्या बोल रहा है टेक्निकल चार्ट पर। तो चलो चलते हैं चार्ट पर। तो दोस्तों यहाँ से अगर हम बात करते हैं BTC USD के प्राइस की, तो हम देख सकते हैं कि BTC USD का वीकली चार्ट है। इस तरीके से 69,000 के बाद BTC लगातार नीचे गिरा और 15,623 तक का एक लो बनाया। अब काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पर इस लो को भी तोड़कर bitcoin का प्राइस $5,000 तक आ सकता है, जैसे कि स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक ने बोला। और वहीं पर टिम ड्राइपर बोल रहे हैं कि 2.5 लाख तक bitcoin का प्राइस जा सकता है। अगर यहाँ पर हम 2.5 लाख की मार्किंग करते हैं तो लगभग यहाँ पर 2.5 लाख का एरिया ये होगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये होगा लगभग, यहाँ पर आप देखोगे तो 2.5 लाख, तो ये तो माइलस्टोन छू सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर यहाँ से हम देखते हैं तो कितना परसेंट इसको राइज करना होगा, अगर 15,600 का लो हम लेते हैं तो यहाँ से राइज करना होगा bitcoin के प्राइस को लगभग 1460%। ठीक है, तो दोनों ही चीज़ें हो सकती हैं। मार्केट है यहाँ पर, मार्केट में कुछ भी हो सकता है मेरे भाई, क्योंकि मार्केट जब चलती है अपने हिसाब से। तो यहाँ पर जिस तरीके से देखो, अगर हम ये ट्रेंड लाइन को ऊपर से लाते हैं, अगर मैंने पहले भी आपको दिखाया है कि एक ट्रेंड लाइन को ये हाई पकड़ते हैं और दूसरे हाई ये कनेक्ट करते हैं तो हम यहाँ से इस ट्रेंड लाइन तक, अगर यहाँ तक हम $25,000 तक भी आते हैं bitcoin के प्राइस में, जब भी हम बेयरिश ही होंगे। इस ट्रेंड लाइन का ब्रेक होना ज़रूरी है। इस ट्रेंड लाइन का ब्रेक होने के बाद यहाँ पर जो, जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए 25,000 का यहाँ पर जो मैं एक लाइन को मार्क करता हूँ $25,000 पर, ये लाइन पर, तो लगभग 25,400 का एरिया होगा। इसको ब्रेक करके जब हम ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर ये बोला जा सकता है कि ट्रेंड यहाँ से रिवर्स कर रहा है। अदरवाइज यहाँ पर अभी भी हम बेयरिश कंडीशन में ही मूव कर रहे हैं। लेकिन उम्मीद यहाँ पर जो बन रही है चार्ट पर, चार्ट जो बोल रहा है, यहाँ पर अगर हम RSI यानी रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स को लगाते हैं तो ये मार्केट की स्ट्रेंथ बताने वाला एक इंडिकेटर है, जहां पर मुझे थोड़ी डाइवर्जन देखने को मिल रहा है इस तरह से। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो प्राइस लोअर लो बना रहा है, वहीं पर अगर हम RSI को देखते हैं तो RSI में थोड़ा सा बुलिश डाइवर्जन देखने को मिल रहा है जो इस तरह का होता है, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप। वहीं पर अगर हम यहाँ पर अगर हम बात करते हैं गोल्ड का चार्ट लेते हैं तो गोल्ड के चार्ट पर आप देखोगे तो क्लियर कट एम पैटर्न बना था। मैंने एक अपडेट में, मुझे याद है कुछ महीने पहले मैंने अपडेट की थी जहां पर ये एम पैटर्न को मैंने दिखाया था, और इस तरीके से बिल्कुल एक डबल टॉप पैटर्न यानी एम पैटर्न का की लेवल ये था जिसको ब्रेक करने के बाद ऊपर गया है प्राइस थोड़ा सा, और मुझे लग रहा है कि कम से कम इस ट्रेंड लाइन तक रिटेस्ट होना चाहिए। यानी कि अगर स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक बोल रहा है कि अगले साल गोल्ड के प्राइस को हम 2250 पर ऑन्स देख सकते हैं डॉलर के फॉर्म में, तो वहीं पर मुझे लग रहा है कि लगभग ये प्राइस मुझे देखने को मिल सकता है लगभग 1534 पर आउंस के आसपास, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं मेरे भाई कि जिस तरीके से देखो चार्ट जो बोलता है होता वही है। यहाँ पर भी अगर आप देखो कि एक डबल टॉप बना था और मार्केट गिरी थी, ठीक है, इस तरीके से एक लो बना था, फिर मार्केट ऊपर गई, यहाँ पर एक डबल टॉप बन रहा है, नीचे गिरावट हुई है, फिर यहाँ से ऊपर चलने की कोशिश कर रहा है। अगर हम बात करेंगे गोल्ड के चार्ट की, तो गोल्ड के चार्ट पर मुझे थोड़ा सा बेयरिश सिम्टम नजर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो बेयरिश सिम्टम नजर आ रहा है, लेकिन वहीं पर bitcoin को जिस तरीके से बेयरिश बताया जा रहा है तो वहाँ पर थोड़ा सा बुलिश सिम्टम देखने को मिल रहा है। तो अभी भी यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि जिस तरीके से ये देखो बॉटम यहाँ पर बनाने की कोशिश कर रहा है 15,000 17,000 के बीच में bitcoin का प्राइस, तो मे भी यहाँ से थोड़ा सा राइज आ सकता है 25,000 तक तो हम कम से कम जा ही सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर क्या किया था कि हमने पीछे जो अपडेट की थी कुछ दिन पहले की, जो यहाँ पर मैंने अपडेट की थी, तो उसमें हमने ये देखा था कि bitcoin का प्राइस 4 आवर्स के चार्ट पर मैंने आपको दिखाने की कोशिश की थी। तो यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ कि एक inverse head and shoulder pattern, जिसको मैंने बहुत ही तरीके से आपको समझाने की कोशिश की थी, इसका ब्रेकआउट आया और यहाँ से मार्केट चल रही है ऊपर। 18,000 तक इसका टारगेट बन रहा है, तो 18,000 तक हम शॉर्ट टर्म में bitcoin के प्राइस को देख सकते हैं। अब यहाँ पर बात आती है 5,000, तो यहाँ पर पैनिक होने की जरूरत नहीं है मेरे भाई। जब देखो मार्केट का नियम यही है कि 2017 में मार्केट ऊपर गई, वहाँ से नीचे गिरी, तो वहाँ पर भी लेकर इस तरीके की न्यूज़ आती थी कि चाइना ने बैन कर दिया है, चाइना ने माइनिंग को बैन कर दिया है, बहुत सारी नेगेटिव न्यूज़ आती थी। उसके अलावा 2013 में अगर आप देखोगे तो MT Gox exchange का हैक हुआ और वहाँ पर लाखों BTC उड़ा लिए गए, तो वहाँ पर भी इस तरीके की चीज़ें हुई थी। तो उस वक्त भी लोगों ने बोला था कि निवेशकों का विश्वास डगमगा रहा है, तो उसी तरीके की चीज़ें यहाँ पर अभी हो रही हैं। लेकिन अभी जिस तरीके से देखो कोई भी मार्केट जब बढ़ती जाती है धीरे धीरे, 2009 के बाद bitcoin यहाँ पर आया था, उसके बाद धीरे धीरे इसकी मार्केट बढ़ रही है। तो लगभग 13 साल हुए हैं cryptocurrency को यहाँ पर आए हुए।
तो यहाँ पर इस तरीके की बात की जाती रहती है। तो इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, मार्केट बॉटम लगाएगी और यहाँ पर बॉटम अगर लगता है तो नियर अबाउट यही एरिया होना चाहिए, 15,600 के आसपास लग सकता है, इसको तोड़कर थोड़ा सा नीचे आ सकता है। लेकिन इतना शार्प मूवमेंट मुझे नहीं लगता कि $5,000 तक bitcoin का प्राइस देखने को मिल सकता है। क्योंकि यहाँ पर अगर बात करते हैं CPI numbers की, तो यहाँ पर ये भी धीरे धीरे घटता जा रहा है, तो ये मार्केट में पॉजिटिव साइन हो सकता है। अगर यहाँ पर इन्फ्लेशन जो इंटरेस्ट रेट आता है 13-14 को, अगर वो भी घटता हुआ आता है तो ये भी एक पॉजिटिव इंडिकेशन हो सकता है मार्केट के लिए। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये बिल्कुल सिंपल सी अपडेट आपको बहुत अच्छे समझ में आई होगी और यहाँ पर आपको ये भी समझ में आया होगा कि इस तरीके की न्यूज़ें जो आती हैं आप उसको देख सकते हो, पढ़ सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि टेक्निकल, फंडामेंटल और ऑप्शन चेन, ये तीन चीज़ों को जब आप मिलाकर कहीं पर एनालाइज करते हो तो फिर काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं। हालांकि मैंने ऑप्शन चेन की बात कभी आप लोगों के सामने नहीं की, किसी और वीडियो में उसको भी ऐड करने की कोशिश करूंगा। फिलहाल यहाँ पर फंडामेंटली और टेक्निकली भी अगर हम मार्केट को समझते हैं तो काफ़ी कुछ हमें अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। एक न्यूज़ में यहाँ पर देखो यही बात है ना कि एक न्यूज़ में बेरिश बताया जा रहा है, दूसरी जो भी करीब महीना भर पहले यहाँ पर जो वेंचर कैपिटलिस्ट टिम ड्रेपर की तरफ से जो उनकी सोच यहाँ पर आई थी, न्यूज़ बना दी गई उसको कि वो 2.5 लाख तक bitcoin के प्राइस को जाता देख सकते हैं। तो ये दोनों अलग अलग तरीके की न्यूज़ है, एक पश्चिम की तरफ है, एक पूरब की तरफ है। तो यहाँ पर ये आपको कन्फ्यूज़ करेगी, लेकिन चार्ट कभी भी आपको कन्फ्यूज़ नहीं करता है। जो टेक्निकल चार्ट होता है वो कभी भी आपको कंफ्यूज नहीं करता। ये मेरी बात गार्ड बंद कर रख लेना। जो चीज़ें होती हैं वो यहाँ पर मार्केट में जैसे कोई पैटर्न बना, अगर bitcoin का प्राइस मैंने नवंबर 2021 में बोला था कि एक साल के लिए bitcoin की मार्केट डाउन जा सकती, तो उसकी वजह यही थी कि bitcoin के प्राइस में यहाँ पर हमें एक डबल टॉप यानी कि एक एम पैटर्न देखने को मिल रहा था, जिसका की लेवल मेरे भाई ये था। और आप देखोगे कि ये की लेवल ब्रेक होने के बाद मार्केट में ज़बरदस्त गिरावट हुई, फिर मार्केट थोड़ा सा ऊपर चली, फिर गिरावट हुई। तो इस तरीके की चीज़ तो मैं भी यहाँ पर देखो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि पूरी तरीके से हम bitcoin को लेकर बुलिश हैं, लेकिन जो चीज़ें होंगी धीरे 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 होंगी, कंफ्यूज नहीं होना है आपको, दिमाग लगाकर यहाँ पर काम करना है। जो पीछे गलतियाँ कर चुके हो उसको गलतियों को दोबारा नहीं करना है, नए सिरे से सब कुछ करना है। तो चलो दोस्तों, उम्मीद करूँगा कि हमारी अब जितनी भी अपडेट्स होती हैं वो आपके लिए यूज़फुल ज़रूर होती होंगी। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक ज़रूर करना, जो लोग नए हैं चैनल को पहली बार देखना सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। नेक्स्ट अपडेट मिलता हूँ, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।